उच्छतिसगड के रायगड जिले की सीमा से लगे उडिसा के रिंगाली थानत छेत्र के शर्धा महानादी घाट पर एक नाप पलड़ी हाथसे में एक महिला की मौद भी हो गई है नाम में करीब सत्तर लोग सवार थे उसमें सवार बाकी लोग तैर कर बहार निकल गए जब की साथ लोग लापता है कोतरलिया के पूर्व सरपंच मिनकेतन प्रधान ने बताया कि रायगड के ग्राम कोतरलिया निवासी गंगा राम लोहर के घर खरसिया से जब करीब 50 लोग आये थे जहां से सभी लोग पिकप मार्शिल और कार से शर्धा पतर सेनी मंदर में पूजा करने जा रहे थे इस हाथ से को लेकर मुख्य मंतर विश्णु देव साय ने भी दुग जताया है